Hello students, welcome back to Sachin math classes. जो हमारा लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम मैथ है उसके आज हम जो Transportation problem है उसके ऊपर बात करें। इससे पहले हमने ग्राफिकल मेथड से सोल्व करना सीख लिया था। अभी हम Transportation problem में हमने इससे पहले लेक्चर में इंट्रोडक्शन, उसके बाद हमने नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड सीखा था। आज हम लीस्ट कॉस्ट मेथड और उसी का दूसरा नाम है MatrixMinimaMethod, उसके ऊपर बात करेंगे। इन दोनों में कन्फ्यूजन अक्सर बच्चों को रहता है, इसलिए मैंने दोनों नाम लिख दिए हैं। एग्जाम में इन दोनों में से एक कई बार ये मेथड से लिखा हुआ जाता है, कई बार इस मेथड से, तो एग्जाम में क्वेश्चन इस मेथड से हर बार लगभग आ ही रहा है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड है हमारा ये। ये किस लिए यूज होता है? हमारी जो Transportation problem है उसका बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन, जो हमारा बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन है, और वो भी कौन सा बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन, इस मेथड से हम लीस्ट कॉस्ट मेथड से बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन निकालना, वो भी किसका, बैलेंस Transportation problem जो हमारी होती है उसका हम बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन निकालते हैं किसी बैलेंस Transportation problem, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारा यहाँ पे। तो पिछले मेथड में हमने नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड में हमने सीखा था कि नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर से हम क्या क्या करते हैं। आज हम इसमें इस टेबल्स में जो मैंने क्वेश्चंस लिया हुआ है, पिछले उसमें भी जो नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में भी मैंने सेम क्वेश्चंस लिया था और आज इसमें भी मैंने सेम टेबल लिया है, बट हमारा आज मेथड चेंज हो जाएगा। ये हमारा लीस्ट कॉस्ट मेथड या मैट्रिक्स मिनिमम मेथड आज के लिए हमारा हो जाएगा। तो आपको नाम से ही पता लग रहा है MatrixMinimaMethod. देखो मैं नाम के ऊपर चलता हूँ, हमारा नाम है लीस्ट कॉस्ट। लीस्ट का आपको नाम से ही पता लग रहा है, लीस्ट का मतलब छोटा, छोटी कॉस्ट, और मैट्रिक्स मिनिमा, मैट्रिक्स मिनिमा का मतलब मिनिमम, वही हमारा नाम से ही पता लग रहा है कि हमें मिनिमम लेना है पहले। और उसमें नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर, पहले हमें कॉर्नर था, हमें इसी का पता लग रहा था कि कॉर्नर लेना, तो हमें मिनिमम लेना है। तो अभी हम टेबल के ऊपर चलते हैं कि टेबल हमारी क्या है। सबसे इंपॉर्टेंट टेबल जिसमें हमने पिछली बार क्या था, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर था, हम तो कॉर्नर से स्टार्ट करते थे, या तो वर्टिकली चलते थे या हॉरिजॉन्टल चलते थे। जैसे हमें स्टार्टिंग में स्टार्ट कर लिया था वैसे चलते हैं। तो इसमें क्या है, लीस्ट कॉस्ट। हमारी जो पूरी टेबल है सबसे पहले सबसे लीस्ट वैल्यू देखेंगे, इसके अंदर सबसे लीस्ट वैल्यू कौन सी है। तो आपको देखने पे पता लग रहा होगा कि सबसे लीस्ट वैल्यू हमारी क्या है। इसमें से तो सबसे लीस्ट वैल्यू है वो हमारी इस पूरी टेबल में क्या है, 3 है। क्या है, 3 है। देखो 3 सबसे छोटा है, तो हम 3 पे सबसे पहले हम सेल डोनेट करेंगे 3 के ऊपर। तो 3 के ऊपर हमारा इधर देखो ये क्या होती थी, हमारी डिमांड होती थी, और ये क्या है, हमारी सप्लाई है पूरी। ये सप्लाई थी, ये क्या थी, डिमांड थी। अभी हमारा देखो सबसे छोटी वैल्यू 3 थी, तो इधर एक सेल एलोकेट करेंगे जैसे हमने पिछले नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में किया था सेम। तो इधर सप्लाई कितनी है, 20 है, और डिमांड कितनी है हमारी, 15 है। तो जो दोनों, सॉरी, इधर सप्लाई कितनी है, 20 है, और इसके इस कॉलम के अकॉर्डिंग हमारी 20 है और डिमांड कितनी है, 35। हमें ये देखना है, ठीक है। उसी के अकॉर्डिंग देखते हैं तो इधर 20 हो गई, इधर 35 हो गई। तो इधर दोनों में से जो छोटा है वो यहाँ एलोकेट कर देंगे। तो दोनों में छोटा क्या है 20, तो मैंने 20 इधर एलोकेट कर दिया। तो इसकी सप्लाई तो कंप्लीट हो गई, सप्लाई कंप्लीट हो गई तो इधर कितना बच गया 0। बट इधर इसकी जो डिमांड थी वो 35 की थी, तो हमारी कितनी कंप्लीट हुई 20। तो 35 में से 20 चला गया तो कितनी बच गई हमारी, इधर भी कितनी बची हुई है इसकी 15 डिमांड बची हुई है जो D2 city है हमारी इसकी। अभी चलते हैं उसके बाद 3 के बाद भी ये हो गया 0, तो इस पूरे को जो 0 हो रहा है उसको हम क्या कर देंगे कैंसिल। अभी उसका बिल्कुल यूज हम नहीं करेंगे, तो ये मैंने कर दिया कैंसिल, ठीक है। अब उसके बाद 3 के बाद सबसे छोटा और इसके बाद इसमें क्या आता है 4 तो कैंसिल हो गया, अब 5 आ रहा है इसमें, देखो 5 आ रहा है, तो 5 पे हम कोई सेल फिर एलोकेट करेंगे। इसकी सप्लाई कितनी है 30 है, और इसी के कॉलम में कितनी, रो में कितनी 30 सप्लाई और डिमांड कितनी 20, तो दोनों में से जो छोटा है वो लिखेंगे। छोटा कितना है 20 है, तो मैंने इधर क्या लिख दिया 20 लिख दिया। तो इसकी डिमांड तो कंप्लीट हो, डिमांड पूरी हो गई, 20 0 हो गया, बट इसकी सप्लाई कितनी थी 30 थी, तो कितना बच गया 10 बच गया। तो अब ये 0 वाला हम क्या कर देंगे कैंसिल, तो इसको क्या कर देंगे हम कैंसिल कर देंगे। अब इसके बाद चलेंगे 5 के बाद हमारा क्या है, उससे 5 के बाद इस बचे हुए जो हमारे ये है कॉलम्स बचे हुए हैं, जो रोज बची हुई है, इनमें सबसे छोटा कौन सा है, तो सबसे छोटा कौन सा हमारा 6 है, तो 6 पे एक सेल हम फिर बनाएंगे। तो इसकी सप्लाई कितनी है 10 है और डिमांड कितनी है 30, तो दोनों में से छोटा कौन सा है 10 है, तो 10 को हम इधर एलोकेट कर देंगे। और इधर इसकी तो ये तो पूरी हो जाएगी, तो यहाँ कितना हो जाएगा 0 और यहाँ कितना हो जाएगा 20, तो ये पूरा रो क्या हो जाएगा 0। जिस अगर रो में हो रहा है तो रो को 0 कर देंगे, अगर कॉलम में नीचे 0 है तो हम कॉलम को कैंसिल करते हुए आ रहे हैं, जैसे नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में किया था सेम। बस इसमें क्या किया हमने, उसमें क्या था कॉर्नर से स्टार्ट किया था, इसमें हम क्या कर रहे हैं जो मिनिमम वैल्यू वहां से स्टार्ट कर रहे हैं। तो अब देखो अब बच गए 3 हमारे यहाँ पे, तीनों में सबसे छोटा कौन सा है हमारा 7 है, तो यहाँ पे हम करेंगे तो 50, इधर सप्लाई कितनी है 50 और डिमांड कितनी है 20, तो दोनों में छोटा कौन सा है 20, 20 इधर लिख दिया। तो इधर कितना है, इसकी डिमांड पूरी हो गई बट सप्लाई बच गई, 50 में से 20 दी है ना, 30 बच गई इधर, तो ये क्या हो जाएगा 0। अब इन दोनों में से 9 और 8 बच गया, इन दोनों में छोटा कौन सा है 8 है, तो इधर कितनी है डिमांड कितनी है 15 है इसके अकॉर्डिंग, और इसके सप्लाई कितनी है 30, दोनों में छोटा कौन सा है 15, तो 15 को इधर मैं लिख दूंगा। और इधर ये क्या हो जाएगा 0, बस 30 में से 15 बच जाएगा हमारा, क्योंकि 15 ही दिया है इसको, तो ये क्या हो जाएगा हमारा कैंसिल। अब क्या बच गया 9, 9 में देखो डिमांड कितनी बची है 15 और सप्लाई कितनी है 15, तो हमारी दोनों 15 ही चाहिए थी, 15 ही डिमांड बची है, तो 15 को मैंने यहाँ लिख दिया, तो ये भी क्या हो गया 0 और ये भी क्या हो गया 0। तो सभी इस सारी डिमांड और सप्लाई हमारी क्या हो गई कंप्लीट हो गई। अभी हमारा सबसे पहले मैंने इधर आप एक छोटी सी मिस्टेक बताई नहीं आपको, हमें सबसे पहले चेक करना था कि ये बैलेंस है कि नहीं है। बैलेंस देखो 50, 30, 80 और 200, तो इधर भी कितना है 20 प्लस 30 50, 50 प्लस 35 85 प्लस 15 100। तो ये किसको एक बैलेंस Transportation problem को ही सोल्व करता है। अगर अनबैलेंस है तो उसको बैलेंस करेंगे, कैसे करेंगे आने वाले लेक्चर्स में हम सीखेंगे, सभी मेथड्स के ऊपर बारी बारी बात करेंगे। तो ये क्या था 100, तो ये हो गया। इस प्रकार हमने 100 आ गया। अभी देखो ये 100 जो आया है और हमारे जो सेल्स एलोकेट किए हैं हमने ये वाले, ये कितना है 20 का है, ये कितना है 20, 20 20 40 प्लस 10 50, 50 प्लस 15 कितने हो गए 65, 65 प्लस 15 कितना हो गया 80, 80 प्लस 20 100। तो 100 कितनी थी हमारी डिमांड थी और 100 कितनी थी क्या थी सप्लाई थी हमारी। तो हमारा टोटल एलोकेशन जो हमने किया वो भी पूरा हो गया। इधर से सबसे पहले तो आपको इधर से पता लगा सारी 0 0 बची, उसके बाद इनका सभी का सेल्स का सम किया तो वो भी 100 आ रहा है हमारा। तो क्वेश्चन यहाँ तक हमारा क्या है बिल्कुल ठीक है। अभी हमारा बेसिक फिजिबल सॉल्यूशंस क्या आया, देखो हमें क्या निकालते हैं बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन। इसको हम कैसे लिखते हैं, जो हमारे सेल्स आए हैं देखो ये वाले जो हमने नए एलोकेट किए हैं, इसको हम मैट्रिक्स की तरह लिखेंगे। ये क्या है x11 था, जैसे ये x1 उसमें कॉलम उसमें लिखते c11 c12 जैसे रो वाइज लिखते थे। तो इसमें ये क्या है x12, तो x12 कितना आया हमारे पास 20, और कोई नहीं है। फिर ये सेकंड रो आ गई, सेकंड रो थर्ड कॉलम, तो इसको क्या लिखते थे x23, ये कितना आ गया 20। फिर लिखते थे x24, हमारा कितना आ गया 10। उसके बाद थर्ड में फर्स्ट कॉलम x31 15, उसके बाद x32 कितना है हमारा 15, उसके बाद x33 कितना है हमारा 34, सॉरी 34 कितना है हमारा 20। अभी हमारा minimum transportation cost, minimum transportation cost कितनी लगी ये सभी हमें करने में। तो अभी हम क्या करेंगे, जो हमारा एलोकेशन सेल्स आए हैं जो हमने एलोकेट किए हैं, इसकी मल्टीप्लाई जो गिवन है जो हमारी पहले से कॉस्ट दे रखी थी उसके साथ क्या करेंगे मल्टीप्लाई, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, इसकी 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 सॉरी इसकी इसके साथ, और सभी को क्या कर देंगे सम कर देंगे। तो हमारा कितना हो जाएगा 20 multiply 3 plus 20 multiply 15 plus 10 multiply sorry 5 है ये, 10 multiply 6 plus 15 multiply 8 plus 15 multiply 9 plus 20 multiply 7। जो हमने किस किस का मल्टीप्लाई किया, जो जो ये हमारे आए हैं इन इनका मल्टीप्लाई किया। तो इसको सोल्व करेंगे तो हमारा कितना आएगा 615। क्या आएगा 615, जो कि बहुत ही ईजी है। बस इसमें कुछ नहीं किया, सबसे पहले हमें क्या करना है लिस्ट को सोल्व करना है, जो सबसे लिस्ट है उस पर एलोकेट करते हुए चलना है। और ये किसको सोल्व करेगा बैलेंस को। सबसे पहले हमें चेक करनी है बैलेंस प्रॉब्लम क्या होती है 100, जो total demand is equal to total supply हमारी क्या होती है बैलेंस होती है। तो दोनों का सम अगर इक्वल आ रहा है दोनों के तो ये हमारी बैलेंस है, अगर नहीं आ रहा तो अनबैलेंस है, उसको हम बाद में सीखेंगे करने के लिए। तो एक क्वेश्चन और ले लेते हैं आज के लिए।
अभी आज का दूसरा क्वेश्चन हमारा क्या दिया हुआ है कि हमारा क्वेश्चन आ जाए solve by matrix minima method. Matrix minima method से इसको कैसे सोल्व करेंगे हम? तो सेम हमारा सबसे पहले पूरे इसमें जो टेबल है सबसे पहले देखेंगे बैलेंस है कि नहीं है। तो 80 प्लस 40 120, 120 प्लस हमारा 50 कितना हो जाएगा 180, कितना हो जाएगा 80 प्लस 50 हमारा कितना हो जाएगा 130, 130 प्लस 40 170 हमारा कितना हो जाएगा 170। तो इधर इसका सम देखो 60 प्लस 30 90, 90 प्लस तो हमारा 30 प्लस 60 कितना होगा 90, 90 प्लस 50 140, 140 प्लस 30 170। तो हमारा टोटल डिमांड क्या आया, total demand is equal to total supply. तो क्या है, so the given transportation problem is balance. क्या हमारी ये बैलेंस है। तो अभी हम इसको किससे सोल्व कर सकते हैं, इसको हम सोल्व कर सकते हैं बाई मैट्रिक्स मिनिमम मेथड या नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर। तो हमें इस लेक्चर में हम क्या सीख रहे हैं, मैट्रिक्स मिनिमम मेथड। तो हम मैट्रिक्स मिनिमम मेथड से करेंगे। तो जितने भी हमारे जो ये है कॉलम्स और रो, इसमें सबसे छोटा देखेंगे हम। सबसे छोटा हमारा क्या है, सबसे छोटा हमें 1 दिख रहा है यहाँ पे, तो इधर एक सेल का एलोकेशन करेंगे, ठीक है। तो इधर सबसे इस इधर देखेंगे, इसके अकॉर्डिंग यहाँ कर रहे हैं तो इसकी सप्लाई कितनी है 50 है और डिमांड भी कितनी है 50 है। तो दोनों क्या हम छोटी करते थे लेकिन दोनों क्या है 50 है, तो मैंने इधर 50 लिख दिया। तो इधर इसकी सप्लाई भी कंप्लीट हो गई, ये भी जीरो हो गया, इधर इसकी डिमांड भी कंप्लीट हो गई, दोनों चीज़ कंप्लीट हो गई, दोनों चीज़ कंप्लीट हो गई, तो ये रो भी कैंसिल हो गई और ये कॉलम भी कैंसिल हो गई। एक साथ दोनों चीज़ें कंप्लीट हो गई, डिमांड भी हो गई, सप्लाई भी हो गई। तो हम क्या करेंगे, दोनों चीज़ कंप्लीट हो गई तो मैंने एलोकेट करके दोनों को जीरो कर दिया, इसका दोनों का काम ही खत्म हो गया। उसके बाद देखेंगे कि उससे छोटा क्या है, अभी बचे हुए जो हमारे जो बचे हैं इसमें क्या क्या है। तो सबसे उसके बाद 1 के बाद 2 इधर सबसे छोटा है, तो 2 पे जाएंगे हम। सप्लाई कितना है 80 है, डिमांड कितना है 30 है, तो सबसे छोटा दोनों में कौन है 30 है, हमने इधर 30 एलोकेट कर दिया। अभी डिमांड तो कंप्लीट हो गई, जीरो बच गया क्योंकि 30 हमने दे दिया, बट 80 में से 30 गया तो कितना बच गया हमारा 50 बच गया इधर, तो इधर जीरो हो गया, तो ये सेल क्या हो गया हमारा पूरा कॉलम क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा। हमने इसको क्या कर दिया कैंसिल कर दिया। उसके बाद छोटा कौन सा है बचे हुए, इन जो सेल बचे हुए हैं, इन ये 4 सेल्स बचे हुए हैं, इनमें सबसे छोटा क्या है 3 है। अब 3 के एलोकेट करेंगे, 3 वाले में 3 के इधर देखेंगे सप्लाई कितनी है 40 है, डिमांड कितनी है 30 है, तो डिमांड पूरी कर देंगे इसकी 30, इधर जीरो हो जाएगा। और इधर कितनी सप्लाई बचेगी इसकी 10 बच जाएगी, क्योंकि S3 कितना सप्लाई दे रहा है 10 दे रहा है, अभी 10 बच गया ये हमारा, 30 तो इसने दे दी, तो अभी ये भी पूरा हो गया। अब जो बचे हुए क्या क्या बचे हमारा, ये जीरो हो गया तो ये क्या हो जाएगा हमारा कैंसिल।
अभी हमारा क्या क्या बचा, 5 बच गया और 4 बच गया। 5 और 4 में दोनों में छोटा कौन सा है, 4 है। तो फिर 4 पे एक सेल करेंगे तो इधर इसकी सप्लाई कितनी बची है 50, और इधर इसकी डिमांड कितनी है 60, तो इसको हम 50 दे देंगे पहले दे दिया। तो इधर कितनी बच गई, 0 हो गई, इधर कितनी बच गई, 10 बच गई। तो ये क्या हो जाएगा हमारा पूरा 0 हो जाएगा। अभी हमारा क्या बचा, 5 बचा, एक ही बचा है बस, तो इधर ही एलोकेट दे देंगे। सप्लाई कितनी है 10 है और डिमांड भी कितनी है 10 है, दोनों 10 10 बच गई, तो इसको 10 एलोकेट कर दे। तो ये भी क्या हो गया 0 और ये भी क्या हो गया 0, तो डिमांड भी 0 सप्लाई भी 0। ये हमारा पहला काम, तो इधर तक क्वेश्चन ठीक है। उसके बाद हमारे जो अंदर के जो हमने एलोकेशन किए नए सेल्स का, उनका सम करके देख लेंगे। तो 30 50 प्लस 50 कितना हो गया 100, 100 प्लस 30 130, 130 प्लस 30 160 और 110 कितना हो गया 170। तो टोटल हमारा 170 सप्लाई और डिमांड था। तो ये भी हमारा काम क्या है, बिल्कुल सही है यहाँ तक क्वेश्चंस। अभी हम क्या करेंगे, basic feasible solutions, basic feasible solution इसको हम कैसे लिखते हैं, जो हमारे नए सेल का एलोकेशन किया है वैसे सेम, ये क्या है x11, तो x11 लिखा हमने, क्या आ गया 30। उसके बाद हमारा ये क्या है x12, x12 हमारा क्या आ गया 50। उसके बाद सेकंड, फर्स्ट में कंप्लीट हो गए, सेकंड में क्या है, सेकंड रो थर्ड कॉलम, तो क्या हो गया x23 कितना है 50। अब सेकंड रो में कुछ नहीं है, थर्ड में देखो, थर्ड में क्या है हमारा x32 कितना है 10, x34 है हमारा 30। अब ये हो गया हमारा बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन। अब कॉस्ट निकाल लेते हैं, टोटल ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट या मिनिमम ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट हमारी कितनी लगी है। तो जो हमारे ये आए हैं इनकी 30 multiply 2, 50 multiply 4, 50 multiply 1, 30 multiply 3, फिर 10 मल्टीप्लाई 5, सभी की मल्टीप्लाई क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। देखो मैं इधर कर रहा हूँ direct, 30 multiply 2 plus 50 multiply 4 plus 50 multiply 1 plus 10 multiply 5 plus 30 multiply 3, इन सभी को क्या कर देंगे हम, ऐड कर देंगे। सभी को ऐड करेंगे तो हमारा कितना आंसर आएगा 450। ये इसका क्या हो जाएगा हमारा आंसर स्टूडेंट्स। तो यही था आज का लेक्चर्स। हमने इसमें बहुत ही अच्छे अच्छे दो क्वेश्चंस किए। एक क्वेश्चन जो लास्ट लेक्चर्स में भी हमने किया था, इधर उसका आंसर देखा था क्या आया था हमने, आज फिर इसका अगेन आंसर देखा, इसका हमारा क्या आया स्टूडेंट्स। तो ये क्वेश्चन स्टूडेंट्स हमने किया था लास्ट में, लास्ट में जो हमने नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर था, देखो नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में मैंने आपको समझाया था, तो इसका आंसर कितना आया था 825। जो मिनिमम कॉस्ट थी वो कितनी आई थी 825 आई थी। और आज मैंने इसी को सेम क्वेश्चन है, देखो आपको मैं इधर दिखा देता हूँ, सेम टेबल है हमारी और आज वाली भी सेम, देखो ये सेम टेबल है हमारी दोनों, तो दोनों का मैंने सेम निकाला। तो आज हमारा कितना आया 615 आया और उस दिन कितना आया था हमारा 825 आया था। तो कॉस्ट में ये फर्क है हमारा, इतना फर्क आएगा। जो वोगले अप्रोक्सीमेशन मेथड है ना स्टूडेंट्स, उसमें मैं सेम क्वेश्चन लूंगा, या तो इसके इक्वल आएगी या इससे कम आएगी, ज़्यादा नहीं आएगी। 825 आ गया, 615 आ गया, या तो इससे कम आएगी या इसके इक्वल आएगी, इससे ज़्यादा कॉस्ट अब नहीं आएगी। जो वोगल अप्रोक्सीमेशन मेथड है वो सबसे हमारा बेस्ट मेथड है किसी भी मैट्रिक्स को सोल्व करने का स्टूडेंट्स। तो यही था हमारा आज का लेक्चर्स। इसमें हमने मैट्रिक्स मिनिमम मेथड और मैट्रिक्स Least Cost Method हमने सीखा, जो कि बहुत अच्छा था। वीडियो में कुछ प्रॉब्लम है तो कमेंट करके जरूर, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you student.